10 अप्रैल को एक मैसेज WhatsApp पर चल रहा है कि जनरल समाज और ओबीसी समाज मिलकर भारत बंद का ऐलान कर रहे हैं। मैं जानता हूं कि ओबीसी समाज इसका हिस्सा नहीं है, लेकिन ये जनरल समाज के जो संकीर्ण और दूषित मानसिकता के लोग हैं, ये उनकी करतूत है साथियों। ये हमें बांटना चाहते हैं और इसीलिए उन्होंने ओबीसी समाज को भी साथ में लिखा है। लेकिन इससे दो बात तो साफ हो ही जाती हैं कि ना तो ओबीसी समाज इसमें शामिल है और दूसरा जनरल समाज ओबीसी समाज को अपना हिस्सा नहीं मानता। अगर वो हिंदू मानता है अपने आप को और इन्हें भी हिंदू मानता है तो फिर अलग अलग क्यों कर रहा है? फिर ओबीसी या जनरल क्यों कर रहा है? फिर जनरल ही कहे अपने आप को, लेकिन वो जनरल नहीं कह रहा, जनरल और ओबीसी कह रहा है साथियों। और ओबीसी के साथियों को यह समझ लेना चाहिए, यह मैसेज आप पहुंचाइए उन तक, जहां तक भी हो सकता है उन तक पहुंचाइए कि ओबीसी के साथियों को यह समझ लेना चाहिए साथियों, इस देश में ओबीसी यानी अदर बैकवर्ड क्लासेस यानी अन्य पिछड़ा वर्ग समाज की जो जनसंख्या है वो चौवन प्रतिशत है और आपको आरक्षण कितना दिया जा रहा है? मात्र सत्ताईस प्रतिशत, यानी आधा जितनी आपकी आबादी है। वो आधा कौन खा रहा है? क्या वो आधा शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स के लोग खा रहे हैं? बिल्कुल नहीं। उन्हें तो जो ना साढ़े बाईस प्रतिशत मिला हुआ, जो कि उन्हें पच्चीस प्रतिशत होना चाहिए उनकी आबादी के अनुसार, जो साढ़े बाईस प्रतिशत मिला हुआ है वही अभी पूरा नहीं है। तो खा कौन रहा है आपका हिस्सा? बैकवर्ड समाज के लोगों का, अदर बैकवर्ड समाज के लोगों का हिस्सा खा कौन रहा है? वही जनरल समाज के लोग जिनकी आबादी मात्र पंद्रह प्रतिशत है, वही आपका सत्ताईस प्रतिशत हिस्सा भी खा रहे हैं साथियों। और आपके हिस्से को खाकर ही आपको अपने साथ मिलाकर अपने ही भाइयों के खिलाफ भड़का रहे हैं साथियों। तो ओबीसी समाज को यह समझ लेना चाहिए साथियों कि इस देश में अगर उनकी आबादी चौवन प्रतिशत है तो उन्हें मात्र सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण क्यों दिया जाएगा? और SUPREEM COURT कौन होती है? किस आदेश के तहत, किस सं, किस संवैधानिक प्रावधान के तहत, किस कानून के तहत माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने पचास प्रतिशत से ज्यादा आरक्षण नहीं होगा यह समय सीमा बांधी है साथियों। साथियों, इस देश का ना तो संविधान और ना ही कोई कानून माननीय सर्वोच्च न्यायालय को यह अधिकार देता है कि वो आरक्षण पर कोई समय कोई भी सीमा बांधे। यह मात्र क्योंकि सवर्ण जाति के लोग ही SUPREEM COURT में जज हैं, इसलिए सवर्ण समाज के लोगों को यानी जनरल समाज के लोगों को इस देश का आधा आधे से ज्यादा हिस्सा यानी पचास दशमलव पांच प्रतिशत हिस्सा सुनिश्चित करने के लिए उन्होंने यह सीमा बांधी है। उनका हक नहीं है, अधिकार नहीं है, और हमेशा जनरल समाज के हक में SUPREEM COURT या हाई कोर्ट अपनी सीमा से बाहर जाकर काम करते रहे हैं। साथियों, पंद्रह प्रतिशत लोगों के लिए मात्र पंद्रह प्रतिशत लोगों के लिए पचास दशमलव पांच प्रतिशत आरक्षण इस देश की उन्होंने जो है सुरक्षित कर दी। तो क्या यह अन्याय नहीं है SUPREEM COURT द्वारा? ऐसे कितने ही अन्याय SUPREEM COURT ने किए हैं साथियों, लेकिन अब हमें इनके खिलाफ भी लड़ना पड़ेगा। अब तक हमने आवाज नहीं उठाई, अब इस बात के लिए लड़ना पड़ेगा हमें कि अदर बैकवर्ड क्लासेस को अगर आबादी उनकी चौवन परसेंट है तो आरक्षण भी उन्हें, हिस्सा भी उनका चौवन प्रतिशत ही मिलना चाहिए। जैसे मान्यवर साहब काशीराम जी ने कहा कि जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी।